नमस्कार दोस्तों, maitri boutique में आज हम salwar की mohri या फिर baju के लिए design बनाने वाले हैं। बिल्कुल यूनिक है और खूबसूरत सा design बनकर के तैयार होगा। इसके लिए हमने जो फैब्रिक लिया है उसकी मेजरमेंट्स आप देख सकते हैं। यहाँ पर डबल फोल्ड किया हुआ है। डबल फोल्ड करने के बाद इसकी चौड़ाई आई है 18 इंच और इसकी यहाँ से लंबाई हमने जो रखी है वो रखी है 16 इंच। आप अपने अकॉर्डिंग इसकी लंबाई को एडजस्ट कर सकते हैं। जो mohri वाली साइड होती है हमारी, वहाँ पर हमें अब प्लेट्स बनानी है। तो कुछ इस तरह से प्लेट बनाना आप शुरू करें। जो दूसरी वाली प्लेट है वो यहाँ पर आएगी, यानी कि जो बॉक्स प्लेट है वो हम इसमें बनाने वाले हैं। इस तरह से पिंस की मदद से इसको सिक्योर कर दीजिए। इससे इसको हमें बनाने में आसानी रहेगी। इस तरह से बाकी की प्लेट्स भी बनाते जाएंगे और पिंस की मदद से इसको इस तरह से एडजस्ट करते जाएंगे। बाकी की जो प्लेट्स है वो भी आपको सेम डिस्टेंस रखते हुए बना लेनी है। आप चाहे तो पहले मार्किंग भी कर सकते हैं कि आपको प्लेट के अंदर वाला फैब्रिक कितना रखना है। इस तरह से देखिए हमने सभी प्लेट्स बना ली हैं। अब एक एक पिन को रिमूव करते जाएंगे और अपनी जो पूरी स्टिचिंग यहाँ पर लगा देंगे। इससे हमारी बिल्कुल इक्वल प्लेट्स बन करके तैयार हो जाएंगी और दिखने में बहुत ही खूबसूरत लगेंगी। दोस्तों, मेरी आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। यहाँ पर आप जो पिन्स हैं सभी को रिमूव कर दीजिए और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बन गई हैं। अब एक पट्टी हमें लेनी है जिसकी चौड़ाई हमारी mohri की जितनी ही है फोर्टीन एंड हाफ इंच और इसकी यहाँ से जो लेंथ है वो है फोर इंच। बीच वाला पोर्शन जो हमारा पेस्टिंग का है वो है one point seven five inch. इसको अच्छे से आपको पेस्ट कर लेना है साइड में हाफ इंच छोड़ते हुए। इस साइड वाले पोर्शन को हम इस तरह से फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगा देंगे तो ये हमारा एक तरह से कफ तैयार हो जाएगा आगे लगाने के लिए। अब जो इसकी दूसरी वाली साइड है उसको भी आपको थोड़ा सा फोल्ड कर लेना है। अभी से यहाँ पर करीबन आधा इंच हमने इसको यहाँ पर भी फोल्ड कर लिया है और यहाँ पर अच्छे से सिलाई लगा करके इसको तैयार कर लीजिए। किसी भी तरह की स्लीव design में आप आगे आप पफ लगाना चाहते हैं या फिर mohri design में लगाना चाहते हैं salwar में, तो इसी तरह से लगाएंगे। ये एक लेस हमने ली है जो जालीदार लेस है। इस लेस को आपको यहाँ पर लगाना है। यहाँ पर बीच में लेस आएगी हमारी, तो इसके ऊपर जो दूसरी वाली साइड है इसको रख दीजिए तो एक ही बार में हमारी जो लेस है वो लग करके तैयार हो जाएगी। किनारे से होते हुए सिलाई लगा देंगे। दोस्तों, इस तरह की लेस आपको मार्केट में बहुत ही ईजिली अवेलेबल हो जाती हैं और काफ़ी सस्ती भी आती हैं। यहाँ जो साइड वाला पोर्शन है इसको भी सील लेना है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं इस तरह की डिज़ाइन आपको पसंद आए तो और भी नए नए design देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए, ये पट्टी तैयार हो चुकी है। अब जो जाली वाला हिस्सा था लेस वाला, उस वाले पोर्शन को आपको यहाँ पर रख लेना है अपनी ट्राउज़र या फिर sleeves या फिर जो salwar किसी में भी आप design बना रहे हैं। इसको अच्छे से सील लीजिए, किनारे से होते सिलाई लगाएंगे।
और आप देख ही सकते हैं दोस्तों कितनी फटाक से हमारा design बन करके तैयार हो जाता है और दिखने में तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। मैंने यहाँ कुछ ब्लैक और वाइट कलर के बीड्स लिए हैं, आप चाहे तो कोई भी बीड्स आप ले सकते हैं जो भी आपकी मैचिंग के अकॉर्डिंग हो। सुई धागे की मदद से जो प्लेट्स हमने बनाई हुई हैं, इन प्लेट्स को देखिए, इन वाली प्लेट्स को आपको उठाना है इस तरह से और यहाँ पर इस तरह से सुई धागे की मदद से इसको सील लीजिए। जो भी बीड्स आप यूज़ कर रहे हैं इस बीड को यहाँ पर लगा दीजिए और तीन से चार बार इसके अंदर से धागे को अच्छे से पिरो दीजिए ताकि ये अच्छे से टाइट हो जाए और एक नोट भी यहाँ पर आपको लगा देनी है। अब नीचे की तरफ ही धागे को निकालते हुए यहाँ आगे भी लगा लेना है एक और बीड्स और बाकी सभी में लगा लेंगे। देखिए, देख सकते हैं आप कितना खूबसूरत लग रहे हैं, ये बहुत ही प्यारा लगेगा design दोस्तों। अगर आप अपने mohri पर बनाते हैं या फिर baju पर बनाते हैं, अगर आप baju पर बना रहे हैं तो यहाँ पर बाकी की प्लेट्स आपको बना करके कटिंग कर लेनी है baju की, या अगर आप salwar पर बना रहे हैं तो ऊपर आपकी बेल्ट में जो प्लेट्स है वो डल जाएंगी। salwar के साथ ये ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। अफ़गानी salwar में या फिर सिंपल salwar में आप इसको बना सकते हैं। ये तैयार हो गया दोस्तों और आप देख सकते हैं कितना प्यारा ब्यूटीफुल लग रहा है और पहनने के बाद भी आप देख ही सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।